एक व्यापारी को या एक पेशेवर विक्ति को टैक्स ओर्डिट कराना कब जरूरी होता है ये बड़ा इंपोर्टन प्रश्न है नमस्कार दोस्तों सब्सक्राइब 23 चोईश के लिए किसी भी व्यापारी को या किसी व्यावसाई को या किसी मैनुफेक्ट्रर को या किसी पेशेवर विक्ति को टैक्स ओर्डिट कराना कब जरूरी है टैक्स ओर्डिट से संबंदे बहुत सारे इंपोर्टन कोश्चन है जिनका उत्तर लेकर के इस वीडियो के थूँ मैं CNO भाटिया आपके सौख शादियो सबसे पहले दोस्तों कुछ इंपोर्टन कोश्चन जिनका उत्तर जान पाएंगे आप इस वीडियो के हल्प से वो इस लाइबल फॉर टैक्स ओर्डिट के टैक्स ओर्डिट इतने स्विक्ति पर लागू है और अगर आप टैक्स ओर्डिट नहीं कराएंगे तो उसके कॉंसिक्वेंस क्या होंगे बहुत सी ऐसी एंटिटीज होती है फॉर एंग्जामपल कंपनी जिन पर स्टेक्टरी ओर्डिट एप्लिकिबल है उनके विधान के अनुसार उनपट टैक्स ओर्डिट के अलवा अल्रडिट होती है क्या उन्हें भी टैक्स ओर्डिट करानी है और संस्मंट इर 23 चुछ के लिए दोस्तों टैक्स ओर्डिट कराने की फाइनल डूदेट क्या होगी और जैसा कि मैंने पहले भी बुला कि what if tax audit is not filed अगर किसी विक्ति पर tax audit applicable है और वो tax audit report अपने CA से नहीं कराते हैं तो उसके क्या consequences उन्हें भुगतने पड़ेंगे ये questions का उत्तर आगे की discussion में आपके साथ एक-एक करके मैं लीने वाला हूँ दोस्तों सबसे पहले बात करा हूँ who is liable to tax audit कि tax audit के लिए liable कौन है बड़ी सरल वाशा मैं कहूंगा अब बिजनस्मेन और प्रोफेशनल यानि या तो वो विक्ति tax audit के coverage में आएंगे जो बिजनस्मेन है चाहे आप उन्हें trader कह लीजे manufacturer बोल दीजे इंडस्लिस बोल दीजे व्यापारी बोल दीजे wholesaler बोल दीजे retailer बोल दीजे और professional भी tax audit के coverage में आते हैं यानि ऐसे सबी व्यक्ति जिनकी आए profits and gains of business and profession head में taxable हो सकती है उनके लिए समभव है कि tax audit applicable हो पर मैं यह नहीं कहूंगा दोस्तों कि सभी व्यापारियों के लिए या सभी पेशेवर व्यक्तियों के लिए tax audit mandatory है ऐसे पेशेवर व्यक्तियों या ऐसे business man के लिए tax audit applicable है जिनका total sale, gross receipt या turnover एक prescribed limit जो income tax act के section 44 AB में mentioned है उसको exceed करता है उन्हें tax audit applicable होगी अब एक important question आपकी और से मुझे आएगा कि अनुग जी जब आप tax audit की बात करते हैं तो ये बात बताईए कि tax audit का perspective क्या है tax audit क्यों कराई जाती है बड़ा important question है दोस्तों लिकिए tax audit का basic नजरिया ये है कि income tax department आपकी books of accounts को आपके द्वारा किसी charter accountant से जो practicing charter accountant हो उनसे audit कराने की requirement स्थावित करती है इस audit का क्या नजरिया होता है इस audit के थूँ एक practicing charter accountant आपके books को देख करके ये decide करते हैं कि income tax के perspective से जो different clauses mentioned है आपकी books में उस संदर में क्या compliances या non-compliances हैं यदि compliances हैं तो उन्हें charter accountant सुदरवाएंगे या उनको department को report करेंगे ये एक basic नजरिया दोस्तों tax audit में आपको देखने को मिलेगा अब बड़ा ही महत्पूर्ण प्रशन है what is the threshold limit in the case of a business मैंने दोस्तों यहां business man को professional को अलग लग कर लिया है कोई भी तरीके का व्यापारी हो जैसा के मैंने बुला trader हो, industrialist हो, manufacturer हो, retailer हो, wholesaler हो, commission agent हो वो सब business man की category में आते हैं अब income tax law में section 44 AB जैसा के मैंने कहा वो tax audit की requirement पैदा करता है तो वो तीन में से एक sum के लिए आपका relevant figure pick करेंगे क्या आपकी total sale, आपका gross receipt या turnover अब अलगलग व्यापार की परिस्तिती में अलगलग criteria हो सकता है कहीं total sale वर्ड यूज़ाता है कहीं gross receipt और कहीं पर turnover थम रूल यह है कि अगर assessment year 23 चोईस यानि वित्तवर्ष 22 चोईस में आपका total sale gross receipt turnover एक क्रोड से प्लस है तो आपको tax audit कराना आवश्यक है लेकिन जैसे ही मैं यह कहूंगा तो कुछ लोग कहेंगे कि अनुप जी नहीं है हमने तो section 44 AD में अपना profit report किया है जहां minimum मेरे चाड़ा कॉंटनेंट कास आपके 6% 8% profit report कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल साइस है यदि आपका business income tax की धारा 44 AD में eligible है तो आप जब तक 2 क्रोड प्लस के turnover पर नहीं जाते तब तक आपको assessment year test चो इसके लिए tax audit applicable नहीं अब कुछ लोगोंने मुझे टोका और गोला अनुप जी एक 10 क्रोड प्लस की भी limit है दोस्तों आप threshold limit 10 क्रोड प्लस पराएंगे और by default rule जैसा कि मैंने पहली भी का एक क्रोड प्लस पर tax audit का है लेकिन अगर आपका business section 44 AD की nature का है तो आप 2 क्रोड प्लस के level पर assessment year 23-23 के लिए tax audit कराने के लिए liable है तो आई होप ये तीन threshold limit में से कौन सी आप पर applicable है वो आप सुनिश्यत करें और फिर ये तया होगा कि आप पर tax audit applicable है अत्वा नहीं अब जैसा दोस्तों मैंने businessmen के लिए discuss किया वैसे ही professional के लिए discuss करता हूँ आप कहेंगे रूप जी professional कोन सबसे पहले तो मेरे जैसे लोग जो charter accountant है या मेरे और बहुत सारे बाई चार्डर accountant, lawyers, doctors, then interior decorators, interior decorator के साथ ऐसे persons जो information technology में काम करते हूँ, film actors, actresses, ये सारे विक्ति और भी authorized representative वगरा categories हैं दोस्तों जो professional की category में आती है एक professional पर assessment year 23 जो इसके लिए tax audit अब applicable है जब उनकी gross receipt 50 lakh रुपीज प्लस जाती है यानि जो 50 lakh रुपे तक की gross receipt पे खड़े professional है उनको tax audit applicable नहीं है, mandatory नहीं है, लेकिन जो 50 lakh प्लस चले जाएंगे उनको tax audit mandatory हो अब दोस्तों आपके साथ चर्चा कर रहा हूं कि अगर किसी व्यक्ति ने income tax की धारा 44 AD, अत्वा ADA, अत्वा A, जिने हम technically presumptive taxation schemes कहते हैं, उनमें benefit लिया हो, तो क्या उनपर tax audit applicable होगी या नहीं होगी, और कब होगी, ये एक बड़ा interesting discussion है, तो मैं एके करके आपके सामने रखता हूं ये बात, कि अगर कोई व्यक्ति section 44 AD में covered है, तो क्या उस पर tax audit applicable है, घमरूल यही है के नहीं साथ, जो section 44 AD में eligible account, for an example, a trader with turnover up to 2 crore, who is offering minimum 6% on banking transaction and 8% on cash transaction on his total sale, gross receipt turnover, तो उनको tax audit required नहीं, question आता है, ये बड़ा tricky question है, कि यदि वो 6% से कम या 8% से कम net profit report करते हैं, तो क्या tax audit applicable है, अब यहाँ ध्यान रखने की एक बड़ी important बात, ऐसा व्यक्ति जिसने पहले section 44 AD में benefit लिया हो, आप मालीजे पिछला साथ, और इस साल भी turnover उनका 44 AD में 2 crore तक हो, और वो यह कहना चा तो उनको फिर खिताबे रखनी है, under section 44 AA, और उसकी audit करानी है, under section 44 AB, ये clarity जान लेना बहुत महत्पुर्ण है, क्योंकि सबसे ज़्यादा tax audit पर confusion section 44 AD केटेगरी वाले करदाताओं पर होता है, और साथ ही साथ दोस्तों एक और requirement है, कि पहले तो आपने पिछले किसी year में 44 AD ल लिमिट में है, आपकी income, total income above exemption limit है, तो आप पर tax audit mandatory होगी, अब बात करता हूँ, professionals के case में दोस्तों, जो section 44 AD का benefit लेते हैं, उन्हें क्या benefit है, अगर किसी professional की 50 लाग तक की gross receipt है, for an example, an IT consideration, तो law ये कहता है कि minimum 50% या उससे ज़्यादा profit वो report कर दे, ठीक है साथ, अब अगर उन मान लीजे ऐसा करदाता, ये कहता है कि नीशाब मैंने 50% नहीं कमाया, मैंने कम profit कमाया है, मुझे कम earning होई है मेरे profession से, तो उन्हें tax audit कराना mandatory होगा, अब एक और section है presumptive taxation का, जिसको हम section 44 AE कहते हैं, ये applicable होता है दोस्तों, goods transport vehicle honors के उपर, कि अगर किसी वेक्ति के पास मैं 10 vehicle ह वो honor हैं, तो उन्हें 1000 रुपे per ton per month, ownership पर अपने particular vehicle पर offer करना है, presumptive basis पर, और अगर उनके पास में non heavy goods vehicle है, तो उन्हें 7500 रुपे पर month, per vehicle owned income offer करना है, लेकिन यदि कोई ये कहता है कि नहीं साब मेरे पास में तो इतना profit नहीं हुआ, इससे कम income है, तो ऐसी परिस्तिती मे उस वक्ति को किताबे भी maintain करनी है, और दोस्तों फिर audit कराना भी जरूरी हो, अग कुछ और important question जो मैंने शुरू मैं आपको कहे थे कि इनका भी उत्तर देनी की कोशिश करूँगा, उनका एक एक करके उत्तर रखता हूँ, इस tax audit mandatory बड़ा important question है जावियत हो, कि क्या tax audit कराना ज़रूरी है, जबरदस्ती है, हाँ साब, यदि आपका turnover threshold limit exceed करता है, gross receipt threshold limit exceed करती है, total sale threshold limit exceed करती है, जैसा मैंने पहले discuss किया, तो आपके लिए tax audit कराना आवश्यक है, mandatory है, is it an addition to a statutory audit, ये भी question मैंने शुरू में रखा था, मान लीजे कोई company है साब, उसका turnover for an example 15 crore है, तो 10 crore से plus भी हो गया, 1 crore से plus भी हो गया, तो ऐसी परिस्तिती में दोस्तों, उस company के लिए, चाहे उस पर company law में audit होती हो, तो भी tax audit कराना जरूरी है, what is its due date for the assessment year 23-24, दोस्तों assessment year 23, जो इसके लिए tax audit की due date होगी 30 सितंबर 2023, और आप ये मान के चलें, कि ये date नहीं बढ़ने वाली और इसी प्रकार से आपको सुनिश्यत करना है कि आप पर यदि tax audit applicable है, तो 30 सितंबर तक आपके charter account and एक tax audit report आपके लिए upload कर दें, और आप अपने portal पर जा करके, यानि अपने login पर जा करके उस report को accept कर लें, what if tax audit is not void, very important question, अगर आप tax audit नहीं कराते हैं, तो income tax की धारा 271 भी penalty का प्रावदान करती है, penalty क्या है जब, आपके total sales, gross receipt या turnover का 10% अत्वा 1,50,000 लुपी, whichever is less, इन दोनों में से जो भी कम होगा, मात्र उतने amount की penalty आप पर applicable हो सकती है, तो ये important questions मैंने यहाँ पर discuss किये, तो दोस्तों मैं समझता हूँ कि tax audit पर एक पकड़ आपकी इस प्रकार से तो निश्चत रूप से इस वीडियो से मजबूत होगी, कि कौन विक्ति tax audit के coverage में है, कौन tax audit के coverage में नहीं, क्या tax audit कराना आवश्चक है, अत्वा नहीं, क्या tax audit की due date, assessment year 23 जो इसके लिए सुनिश् वो भी मैंने बात रखे, और यदि tax audit नहीं कराएंगे, किसी करदातों को क्या consequences भुगतने पड़ सकते हैं, तो इसी आशा के साथ, कि यदि आप पर एक व्यवसाई, अत्वाई पेशेवर व्यक्ति के रूप में tax audit applicable है, तो आप within due date, अपनी tax audit सुनिश्चित कराएं, ताकि आप department की ओर से लगने वाली किसी प्रकार की penalty से बचे, तो बहुत सारी शुब कामनाओं के साथ दोस्तों, यहां आपसे विदा लेता हूँ, धन्यवाद, जयेगे,